आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही खास जानने वाले हैं सिलिकॉन ऑयल और fuser grease, या इसे Teflon grease बोलते हैं। तो हम लोग टेफ्लॉन जब बदलते हैं फ्यूजर यूनिट में रहता है। Teflon grease कैसे बदलेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर जाए, वहां पर बहुत सारे वीडियोज का लिंक दिया गया है दोस्तों, वहां पर देख लें कैसे बदलते हैं। तो आज हम लोग जानेंगे silicon oil ka prayog कहाँ करते हैं। और ये हमारा जो Teflon grease है जो आपको 40-50 रुपये मार्केट में अवेलेबल हो जाता है, बढ़िया ले लीजिएगा, सौ डेढ़ सौ में मिल जाएगा। और आपका ये हो गया silicon oil. ओके, एक थर्मल पेस्ट होता है, अगर उसका वीडियो देखना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। तो सबसे पहले बता दो कि ये आपका Teflon grease है, जो टेफ्लॉन जब हम बदलते हैं तो वहाँ पर ये प्रयोग करते हैं, उसका यूनिट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया, देख लें। ओके, ये हमारा जो पेस्ट है उसका प्रयोग करते हैं। मैं सजेस्ट करूंगा आपको वहां पर silicon oil का प्रयोग कीजिए, बहुत ही बेस्ट है। और silicon oil का हम लोग प्रयोग कहाँ करते हैं देख सकते हैं, हमारा बारह ए प्रिंटर जो है एक हज़ार पाँच जो है उसमें बारह ए कार्टेज जो लगता है उसमें जो हम पीसीआर लगाते हैं, देख सकते हैं पीसीआर यहाँ पर है। यहाँ पर जब पीसीआर लगाते हैं, यहाँ पर हम लोग ड्रम लगाते हैं, देख सकते हैं थोड़ा सा सलाई का टिगना के सहारे थोड़ा सा यहाँ यहाँ लगा सकते हैं। ओके, और फिर यहाँ पर इसे स्मूथ चलता है। तो इस वीडियो में दोस्तों आपको सिर्फ इसके यूज के बारे में बताया। बहुत सारे सब्सक्राइबर्स कमेंट कर रहे थे सर silicon oil ka prayog कहाँ करते हैं, तो आपको फ्यूजर यूनिट में बहुत सारे सब्सक्राइबर्स कमेंट किए थे कि सर वहाँ पर वैसलीन, बोरो प्लस, चुन्ना, बहुत सारे ऐसे ऐसे कमेंट कर रहे थे, उस पर भी वीडियो बनाया हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लें, बहुत ही अच्छा वीडियो है, बेस्ट है। आपके प्रिंटर से संबंधित किसी प्रकार की समस्या तो जरूर कमेंट करें। और आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आपका किसी प्रकार का समस्या है, मोबाइल हो, प्रिंटर हो, कंप्यूटर हो, ज़रूर कमेंट करें और जल्द से जल्द आपको उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन वीडियो के माध्यम से या कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताया जाएगा। तो कमेंट करना ना भूलें और इस चैनल पर पहले बार पधारे तो सब्सक्राइब कर लें और बार बार पधारते हैं और रेगुलर पधारें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।